Welcome to news analysis. क्या होता है आर्थिक सर्वेक्षण, इकोनॉमिक सर्वे? आर्थिक सर्वेक्षण वित्त मंत्रालय द्वारा जारी की गई एक वार्षिक रिपोर्ट है। यह पिछले एक साल में देश के आर्थिक प्रगति और प्रदर्शन का लेखा जोखा होता है। कब पेश किया जाता है आर्थिक सर्वेक्षण? देश का आर्थिक सर्वेक्षण इकोनॉमिक सर्वे हर साल आम बजट से ठीक एक दिन पहले पेश किया जाता है। कौन पेश करता है आर्थिक सर्वेक्षण? संसद में वित्त मंत्री द्वारा आर्थिक सर्वेक्षण पेश किया जाता है और राष्ट्रपति के अभिभाषण के बाद ठीक पेश किया जाता है। किन घटकों पर होती है बात? इसमें अर्थव्यवस्था के मुख्य घटकों जैसे महंगाई दर, बुनियादी ढांचे और विदेशी मुद्रा भंडार जैसे प्रमुख क्षेत्रों में रुझानों का विवरण होता है और देश के सामने मौजूद आर्थिक चुनौतियों की जानकारी होती है। आर्थिक सर्वेक्षण का इतिहास क्या है? देश का पहला आर्थिक सर्वेक्षण 1950 से इक्यावन में पेश किया गया था। उन्नीस से पहले यह बजट का हिस्सा होता था, लेकिन इसे अलग कर दिया गया और बजट से एक दिन ठीक जारी किया जाता है। दो भागों में आता है आर्थिक सर्वेक्षण। इसे दो भागों में बांटा जाता है। पहले में देश की वर्तमान आर्थिक स्थिति का पूरा विवरण होता है। दूसरे भाग में स्वास्थ्य, गरीबी, जलवायु परिवर्तन और मानव विकास सूचकांक जैसे विभिन्न मुद्दों पर केंद्रित होता है। सो वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक शेयर करें। Thank you.